हेलो एवरीवन, आज मैं आपको the making of a global world यानी कि भूमंडलीकृत विश्व की संरचना इस पाठ के प्रश्नोत्तर बता रही हूँ। इस पाठ के अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, जो हर प्रश्न एक अंक का आता है, इसके बारे में मैं आपको हर प्रश्न को समझाकर इस वीडियो में बताऊंगी। यह वीडियो आपके आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए। शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भूमंडलीकरण क्या है? समझने की चीज है। भूमंडल होता है पूरी पृथ्वी, यानी हमारी सारी पृथ्वी एक हो जाए, सभी देशों के लोग आर पार में जो भी रहते हैं उनके द्वारा जो सामान बनाया जाता है और जो सर्विसेज दी जाती हैं वो सभी आपस में उनका व्यापार होता रहे। उनकी जो गतिविधियां हैं, इन गतिविधियों को भूमंडलीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? भूमंडलीकरण कहते हैं, यानी कि ग्लोबलाइजेशन कहा जाता है। इसमें विभिन्न राष्ट्रों के लोग मिलकर के व्यापार करते हैं। व्यापार में उनके द्वारा सर्विसेज जो है वो और उनका जो बनाया हुआ सामान है उसका आदान प्रदान होता है और हर राष्ट्र व्यापार करने की अनुमति दे देता है दूसरे राष्ट्र को। दूसरा प्रश्न है, रेशम मार्ग क्या है? रेशम मार्ग, सिल्क रूट, इंग्लिश में इसे सिल्क रूट कहा जाता है। ये ऐसे मार्ग हैं, रास्ते हैं जो एशिया के विशाल भागों को परस्पर जोड़ते थे और साथ ही यूरोप और उत्तरी अफ्रीका से जाकर के मिलते थे। ऐसे मार्ग ईसा पूर्व के समय ही आ चुके थे और लगभग 15वीं शताब्दी तक अस्तित्व में रहे थे। सिल्क रूट जो थे, कौन से मार्ग थे जो 15वीं शताब्दी तक अस्तित्व में थे और हर देश को जोड़े हुए थे, जिनसे रेशम के वस्त्रों का आयात और निर्यात होता था। प्रश्न है, रिंडरपेस्ट की परिभाषा दें।
रिंडरपेस्ट क्या है? ये पशुओं में होने वाली एक बीमारी है जिसे पशु प्लेग भी कहा जाता है। पशुओं में एक संक्रामक रोग फैल जाता है, इन्फेक्शियस डिजीज हो जाती है और यह रोग जीवाणुओं से होता है। इसका संबंध मानव में खसरा और कुत्ते की एक बीमारी से भी है और चूहों के द्वारा भी यह फैलता है। प्रश्न है, अमेरिका की खोज किसने की थी? आप सभी को पता है, फिर भी बता देती हूँ, क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। 18वीं शताब्दी तक कौन से दो देश विश्व के सबसे धनी देशों में गिने जाते थे? क्या आप जानते हैं? ये देश थे चीन और भारत। यानी कि 18वीं शताब्दी में सबसे धनी देश जो थे वो कौन से थे? चीन और भारत। प्रश्न है, 1870 के दशक तक मांस खाना एक महंगा सौदा था और यूरोप के गरीबों के सामर्थ्य से बाहर था। इसका कारण बताइए। तो देखिए, 1870 का जो दशक था उससे पहले अमेरिका से यूरोप को केवल जिंदा जानवर भेजे जाते थे और जिन्हें वहाँ पर काटा जाता था, लेकिन जिंदा जानवर बहुत ज़्यादा जगह घेरते थे और रास्ते में ही मर जाते थे या बीमार हो जाते थे और कई जानवरों का वजन भी कम हो जाता था जिससे वे खाने के लायक नहीं रह जाते थे, इसलिए उनका प्राइस जो है बढ़ जाता था, मूल्य जो है वो बढ़ जाता था, वो महंगे हो जाते थे और यूरोप के गरीब उसे अफोर्ड नहीं कर पाते थे। प्रश्न है, 19वीं सदी के आखिर में यूरोपीय ताकतें अफ्रीका की ओर आकर्षित क्यों हुई? क्यों हुई अफ्रीका की ओर आकर्षित? क्योंकि अफ्रीका का भूक्षेत्र यानी भूमि का क्षेत्रफल ज़्यादा बड़ा था और वहाँ पर खनिजों के भंडार भी ज़्यादा पाए गए। प्रश्न आ जाता है, 1880 के दशक के आखिरी सालों में अफ्रीका में रिंडरपेस्ट बीमारी कैसे पहुंची? उत्तर लिखेंगे, पूर्वी अफ्रीका में एरिटेरिया पर हमला कर रहे इतालवी सैनिकों का पेट भरने के लिए ब्रिटिश आधिपत्य वाले एशियाई देशों से संक्रमित जो जानवर थे वो वहां लाए गए थे।
कहाँ से लाए गए थे? ब्रिटिश का जहाँ पर शासन था वहाँ से कैसे जानवर आ गए जिनमें बीमारी के जीवाणु थे पहले से। जैसे कि मैंने पहले बताया कि पशुओं में यह बीमारी जीवाणुओं से फैलती है और जो उस दूषित मांस को खा लेते थे उनमें भी प्लेग की बीमारी फैल जाया करती थी। और यह मनुष्यों में खसरा होता है, पूरे शरीर पर दाने निकल आते हैं, उस प्रकार की एक बीमारी है जो बहुत ही घातक है और मनुष्य की जान लेकर के छोड़ती है। तो 1880 के दशक के आखिरी सालों में अफ्रीका में यह बीमारी आई थी। किस लिए आई थी? इतालवी सैनिकों का पेट भरने के लिए पशु लाए जाते थे, इस कारण से वो पशु बीमार होते थे और वो मांस खा करके लोग भी बीमार हो जाते थे। प्रश्न है, सांस्कृतिक विलय का क्या अर्थ है? दो उदाहरण दीजिए। सांस्कृतिक विलय देखिए एक ऐसी परंपरा है या प्रक्रिया है जिसमें दो या दो से ज़्यादा देशों की संस्कृति आपस में मिक्स हो जाती हैं या विलय हो जाता है दोनों का। इसके दो उदाहरण हम दे सकते हैं, एक होसे और एक चटनी। दो जो संस्कृतियां हैं वो आपस में मिक्स हो जाती हैं, इसे सांस्कृतिक विलय बोलते हैं। दोनों मिक्स होकर के एक नई संस्कृति का उदय होता है। प्रश्न है, भर्ती करने वाले एजेंटों के द्वारा अनुबंधित मजदूरों का शोषण किस प्रकार किया जाता था? उत्तर है, मजदूरों को अनेक प्रकार से शोषित किया जाता था। उन्हें कहाँ जाना है, उनके यात्रा के साधन क्या होंगे, क्या काम करेंगे, नई जगह पर क्या काम उन्हें दिया जाएगा, इसके बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं दी जाती थी। कभी-कभी तो एजेंट जाने के लिए राजी न होने पर श्रमिकों का अपहरण भी कर लिया करते थे। तो इस प्रकार से मजदूरों का शोषण होता था। प्रश्न है, होसे क्या है? होसे जैसे मैंने पहले संस्कृति बताई थी इससे पहले से पहले वाले क्वेश्चन में, तो होसे क्या है और इसका क्या महत्व था? त्रिनिदाद में मुहर्रम के सालाना जुलूस को एक विशाल उत्सवी मेले का रूप देकर होसे नाम दिया गया। क्या था?